एक्ट्रेस priyanka chopra हाल ही में तब निशाने पर आ गईं जब उन्होंने बॉलीवुड में फैली राजनीति पर टिप्पणी की। priyanka chopra ने बताया था कि बॉलीवुड में उन्हें कॉर्नर किया जा रहा था और साथ ही वह फिल्म इंडस्ट्री में मौजूद पॉलिटिक्स से बहुत तंग आ गई थीं। इसके कारण उन्होंने बॉलीवुड को छोड़कर हॉलीवुड का रुख कर लिया। प्रियंका के इस बयान के सामने आने के बाद जहां कुछ लोगों ने एक्ट्रेस की जमकर तारीफ की, तो वहीं कुछ लोगों ने एक्ट्रेस पर निशाना साधते हुए पूछा कि आखिर प्रियंका इतने सालों तक चुप क्यों रहीं। priyanka chopra ने बताया, मुझे लगता है कि जब मैं पॉडकास्ट पर थी और इस दौरान जब मुझसे मेरी लाइफ की जर्नी के बारे में पूछा गया, तभी मुझे लगा कि मुझे सच्चाई के बारे में बात करनी चाहिए। और अब क्योंकि मैं अपने जीवन के उस चरण के बारे में बात करने में कॉन्फिडेंट हूँ, तो मुझे लगता है कि मैं जहाँ हूँ और मैं जैसा महसूस करती हूँ उसे व्यक्त करने के लिए मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मुंबई में शुक्रवार और शनिवार को नीता मुकेश अंबानी कल्चरल सेंटर की ग्रैंड ओपनिंग का आयोजन हुआ। इस दौरान बॉलीवुड से लेकर कई हॉलीवुड स्टार भी शामिल हुए। यही नहीं, दुनिया भर में इस इवेंट की चर्चा भी हुई। सोशल मीडिया पर लगातार तस्वीरें और वीडियो वायरल हो रहे हैं। उद्घाटन समारोह के बाद शनिवार को गाला पार्टी नाइट रही। इसमें रणवीर सिंह से लेकर आलिया भट्ट, रश्मिका मंदाना, वरुण धवन और शाहरुख खान ने डांस किया। सोशल मीडिया पर अब शाहरुख खान का एक वीडियो काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने झूमे जो पठान पर डांस किया था। वहीं अब एक्टर का नया डांस वीडियो भी सामने आया है, जिसमें वह अपनी फिल्म दिल तो पागल है के गाने ले गई ले गई पर डांस करते दिखाई दे रहे हैं। बता दें कि ये नया वीडियो एसआरके की डांस रिहर्सल के टाइम का है, जो कि सोशल मीडिया पर आते ही वायरल हो गया है। सैफ अली खान बॉलीवुड के उन एक्टर्स की लिस्ट में शुमार हैं जो किसी भी किरदार में जान डाल देते हैं। चॉकलेटी बॉय का अंदाज हो या फिर विलेन की भूमिका, सैफ अली खान अपने हर किरदार में जान फूंक देते हैं। हालांकि इन दिनों वो जिस फिल्म को लेकर चर्चा में है वह आदि पुरुष नहीं बल्कि साउथ सुपरस्टार जूनियर एनटीआर की फिल्म एनटीआर 30 है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सैफ भी इस फिल्म का हिस्सा थे जो इस मोस्ट अवेटेड फिल्म में विलेन का किरदार अदा करने वाले थे, लेकिन अब एक्टर ने फिल्म से हाथ खींच लिया है। रिपोर्ट्स के अनुसार सैफ ने ये कदम मूवी में अपना किरदार कमजोर होने की वजह से उठाया है। हालांकि सैफ या उनकी टीम की तरफ से इस पर कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है। आपको बता दें कि सैफ अली खान के अलावा इस फिल्म में चियान विक्रम और विजय सेतुपति के नाम भी विलेन के तौर पर सामने आ रहे हैं। रिभु दास गुप्ता के निर्देशन में बनने जा रही और Amitabh Bachchan starrer film section 84 में डायना की भी एंट्री हो चुकी है। इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट होने के बाद डायना इस प्रोजेक्ट को लेकर काफ़ी खुश हैं। रिलायंस एंटरटेनमेंट के बैनर तले बनने जा रही इस फिल्म पर काम जल्द ही शुरू होगा। इस बारे में बात करते हुए डायना ने कहा, सेक्शन 84 मेरे लिए बहुत खास है, न केवल इसलिए कि ये एक दिलचस्प कहानी है, बल्कि इसलिए भी कि सुपरस्टार अमिताभ बच्चन के साथ काम करना सौभाग्य की बात है। बता दें कि अमिताभ बच्चन ने 1 मई को अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से इसकी घोषणा की थी। उन्होंने इस फिल्म की अनाउंसमेंट करते हुए एक वीडियो भी शेयर किया था जिसमें लिखा था, सेक्शन 84 में अमिताभ बच्चन, रिभु दास गुप्ता द्वारा लिखित और निर्देशित। साथ ही साथ फिल्म के निर्माता विवेक बी अग्रवाल भी अमिताभ बच्चन के साथ काम करने के लिए काफी एक्साइटेड हैं। मार्च में रिलीज हुई फिल्मों के लिए अप्रैल में कंपटीशन और भी बढ़ गया है। मार्च में होली के मौके पर फिल्म तू झूठी मैं मक्कार रिलीज हुई। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छी ओपनिंग की। इसके बाद Hollywood film John Wick chapter 4 भी रिलीज हुई। वहीं मार्च के अंत तक अजय देवगन की फिल्म भोला ने भी थिएटर्स में दस्तक दी। इसके साथ ही साथ साउथ सुपरस्टार नानी की तेलुगु फिल्म दसरा भी रिलीज हुई, जो कि अब सब पर भारी पड़ती नजर आ रही है। फिल्म तू झूठी मैं मक्कार ने ठीक-ठाक कमाई करने की पूरी कोशिश की, लेकिन भोला की रिलीज होने के बाद से फिल्म की हालत खस्ता होती हुई दिख रही है। वहीं जॉन विक चैप्टर 4 दुनिया भर में छप्पर फाड़ कमाई कर रही है। मार्च के अंत में रिलीज हुई भोला से लोगों को काफ़ी उम्मीदें थीं, लेकिन वो लोगों की उम्मीदों पर खरी नहीं उतर पाई। और अब बात करें दसरा की, तो फिल्म दसरा को रिलीज हुए सिर्फ 4 ही दिन हुए हैं, लेकिन फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई कर रही है। priyanka chopra ने एक अमेरिकी पॉडकास्ट को दिए इंटरव्यू में कहा था कि एक समय ऐसा था जब बॉलीवुड में उन्हें कॉर्नर कर दिया गया था और वह इंडस्ट्री में फैली राजनीति से तंग आ गई थी, जिसके बाद उन्होंने हॉलीवुड का रुख किया। priyanka chopra के इस बयान को लेकर काफी विवाद हुआ था। हालांकि प्रियंका के इस बयान के सपोर्ट में अब फिल्म मेकर अपूर्व असरानी उतर आए हैं। अपूर्व ने एक इंटरव्यू में बताया कि फिल्म इंडस्ट्री में कुछ ऐसे कैंप्स हैं जो पूरी इंडस्ट्री को कंट्रोल करते हैं। इसके साथ ही अपूर्व ने यह भी बताया कि ये कैंप्स किसी का करियर भी बर्बाद करने की क्षमता रखते हैं। असरानी ने बताया कि मैंने कई ऐसी घटनाएं देखी हैं जहां अगर कोई एक्टर किसी फिल्म को रिजेक्ट कर देता है तो लोगों का ईगो हर्ट हो जाता है। बॉलीवुड इंडस्ट्री की चहीती एक्ट्रेस रानी मुखर्जी की हालिया release film Mrs Chatterjee versus Norway box office पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। इस फिल्म में रानी ने एक ऐसी मां की भूमिका निभाई जो अपने बच्चे की कस्टडी पाने के लिए हर मुश्किल से लड़ जाती हैं। वहीं रानी ने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में इस फिल्म को लेकर बात की है। साथ ही अपनी सुपरहिट मूवी मर्दानी की फ्रेंचाइजी मर्दानी 3 पर भी बड़ा अपडेट देते नजर आई। गौरतलब है कि मर्दानी में रानी मुखर्जी ने पुलिस ऑफिसर की भूमिका निभाई थी। इस फिल्म में उनके हटके किरदार को दर्शकों ने खूब सराहा था और मूवी फ्रेंचाइजी को काफी सकारात्मक प्रतिक्रिया मिली। वहीं अब लेटेस्ट इंटरव्यू में रानी ने मर्दानी 3 पर बात की है। दरअसल एक्ट्रेस से पूछा गया कि क्या वह फिर से पुलिस ऑफिसर का किरदार निभाना पसंद करेंगी, तो इस पर रानी ने कहा, जरूर, लेकिन उसके लिए आकर्षक कहानी होनी चाहिए। सितंबर 2022 में रिलीज हुई रणबीर कपूर आलिया भट्ट की ब्रह्मास्त्र को ऑडियंस का जबरदस्त रिस्पांस मिला।
वह लोगों के प्यार का ही कमाल रहा कि मूवी ने चंद दिनों में ही 100 करोड़ से ज़्यादा की कमाई कर ली। ब्रह्मास्त्र की ब्लॉकबस्टर सक्सेस के बाद डायरेक्टर अयान मुखर्जी जल्द ही इस फिल्म का दूसरा और तीसरा पार्ट लेकर हाजिर होने वाले हैं। उन्होंने रिलीज डेट का ऐलान कर दिया है। अयान मुखर्जी ने मंगलवार को ब्रह्मास्त्र के सीक्वल पर अपडेट शेयर किया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जिसमें बताया कि ब्रह्मास्त्र के सीक्वल की शूटिंग एक साथ होगी। सीक्वल दो पार्ट्स में बनेगा, लेकिन दोनों को अलग-अलग समय पर रिलीज किया जाएगा। हालांकि दोनों की रिलीज डेट में लंबा गैप नहीं है। इसके साथ ही अयान मुखर्जी ने बताया कि ब्रह्मास्त्र फिल्म के दो सीक्वल दिसंबर 2026 और दिसंबर 2027 में रिलीज होंगे। अजीबोगरीब स्टाइल और कपड़ों के चलते चर्चा में रहने वाली उर्फी जावेद आज दुनिया भर में मशहूर हो चुकी हैं। बच्चा बच्चा उर्फी के फैशन से वाकिफ है। इतना ही नहीं, एक्ट्रेस की फीमेल फैंस उनके फैशन को फॉलो करती नजर आ रही हैं। इसी बीच अब अदाकारा को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। खबरों की माने तो उर्फी जल्द ही इंटरनेशनल सिंगर के साथ काम करती नजर आएंगी। उर्फी जावेद कंबोडिया सिंगर करोल जी के साथ काम करने वाली है। रिपोर्ट्स के मुताबिक उर्फी पहली इंडियन है जिसे करोल जी फॉलो भी कर रही हैं। उर्फी के इंस्टाग्राम स्टोरी पर करोल जी की एक तस्वीर भी शेयर करी और इसके साथ एक हार्ट इमोजी बनाया है। हालांकि अभी तक एक्ट्रेस की ओर से कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, पर करोल जी अगर वाकई उर्फी जावेद के साथ काम करने वाली हैं तो ये एक्टर के करियर के लिए एक टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है। बॉलीवुड एक्टर सलमान खान इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म किसी का भाई किसी की जान को लेकर काफी सुर्खियों में है। सलमान खान और पूजा हेगड़े स्टारर ये फिल्म 21 अप्रैल को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। इस फिल्म का फैंस बड़ी ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अब बॉलीवुड के दबंग खान ने किसी का भाई किसी का जान के नए गाने ये तम्मा गाने का टीजर अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किया है। इसके साथ ही एक्टर ने यह भी बताया कि ये तम्मा गाना कब रिलीज होगा। सलमान खान द्वारा शेयर किए गए इस वीडियो में देखा जा सकता है कि सलमान खान साउथ के सुपरस्टार वेंकटेश दग्गुबती के साथ लुंगी पहनकर डांस कर रहे हैं। सलमान खान का दबंग अंदाज और गाने का म्यूजिक फैंस को काफी पसंद आ रहा है। ये तम्मा गाने का टीजर शेयर कर सलमान खान ने बताया कि ये गाना 4 अप्रैल को रिलीज होने वाला है।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, channel subscribe करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।